नमस्कार, Kahaaniyan Calling में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं प्रेम और देशभक्ति के मिश्रण की एक अनूठी दास्तान। तो चलिए सुनते हैं कहानी बिना किसी विलंब के।
कौशल राज्य में बड़े उत्सव का दिन था। गाजे बाजे बज रहे थे, घोड़े, हाथी सब सज कर निकले थे और जैसे मानो सारा राज्य ही इस उत्सव के चाह में, उमंग में अपने घरों से निकलकर राजा की एक झलक पाने के लिए निकल पड़ा था। धीरे धीरे राजा का हाथी आया, वह झुका और राजा उस पर से उतरे। सारा राज्य आनंद विभोर हो गया। यह कौशल राज्य का वार्षिक उत्सव था, जहाँ पे महाराज स्वयं एक दिन के लिए कृषक बनते थे और हल जोतते थे। इसके लिए हर साल एक भूमि चुनी जाती थी, खेती की भूमि, और वह उसके बाद राज्य की भूमि हो जाती थी। वह राजा के खेत में आता था। इस बार जो भूमि चुनी गई वह मधुलिका की थी। मधुलिका एक विलक्षण बालिका थी जिसके चेहरे पे अद्भुत तेज था और बहुत ही सुंदर थी। तो राजा जैसे ही हाथी से उतरे, उनकी आरती उतारी गई और वो उस भूमि पर गए तो उनकी भेंट मधुलिका से हुई। मधुलिका को देखते ही उसने उन्होंने बोला, संघ मित्र की पुत्री। वह लज्जा से सर झुकाए, राजा को प्रणाम किया और राजा ने हथ खेत में हल जोतना शुरू किया। यह पूरा कार्य होने के बाद पुरस्कार के रूप में, उस भूमि के मूल्य के रूप में मधुलिका को भूमि के मूल्य का चार गुना चार गुना धन दिया गया। सब लोग इसी ताक में रहते थे कि हाँ, कभी हमारे खेत का भी कभी नंबर आए जहाँ पे राजा आके हल जोते और हमें उसकी बेहतरीन से बेहतरीन कीमत मिले। लेकिन जब चार गुना कीमत मधुलिका को दी गई तो उसने वही स्वर्ण मुद्राएँ लेकर के राजा के सम्मान में राजा पर ही न्योछावर करके उछाल दी। राजा के मंत्री बड़े रुष्ट हुए। उद्दंड लड़की, क्या मूर्खता है ये?
इतना दुस्साहस, तुमने राजा का अपमान किया, राज्य का अपमान किया। वह हाथ जोड़कर सर झुकाए, सविनय निवेदन करते हुए बोली, क्षमा प्रार्थी हूँ, यह कोई राजा या राज्य का अपमान नहीं है। मैं केवल राजा पर ही इसे न्योछावर कर रही थी, क्योंकि मातृभूमि, ये जो पितृ पितामहों की भूमि है, इसे बेचा नहीं जाता। मैं राज्य को इसे ससम्मान देती हूँ, लेकिन मैं इसका मूल्य नहीं ले सकती। तुम्हें मूल्य लेना ही होगा। इस राज्य की यही परंपरा है। तुम्हें चार गुना धन दिया जा रहा है। तुम समझती हो कितना धन है ये? बिल्कुल समझती हूँ, किंतु मैं पितृ पितामहों की भूमि कभी ना बेचूँगी। यह भूमि राज्य को, राजा को समर्पित है मेरी ओर से, और मैं आपका कोई भी तर्क इसके लिए मान्य नहीं करूँगी। थके हारे राजा कृषक का काम करते हुए सारा दिन इस बालिका की बात सुन के बड़े अचंभित थे, बड़े परेशान थे। दूर राज्यों से भी जो राजा राजकुमार आए थे, सब इस बालिका को बड़े गौर से देख रहे थे। राजा ने मंत्री से कहा, जैसी इस बालिका की इच्छा। बोल के राजा लौट गए। इधर सब राजा राजकुमार भी अपने अपने शिविर में चले गए और मधुलिका उदास होती हुई कि अब उसके पितृ पितामहों की भूमि उसके पास नहीं है, अब वो क्या करेगी, सोचते हुए थोड़े से दुखी मन से अपनी कुटीर की ओर चल पड़ी। वहां सभी राजकुमारों के साथ अरुण भी था। अरुण मगध देश का राजकुमार था, जिसे मधुलिका की छवि भा गई थी और वह उसके दिलो दिमाग में उतर गई थी। वह पूरी रात सो ना पाया था और उसी का विचार कर रहा था। सूर्य उदय होने से पहले वह अपने घोड़े पर सवार होकर निकला बड़ी तेज गति से और उसे खोजने के लिए आया। वहां पे उसने देखा कि मधुलिका अपनी कुटीर के बाहर एक पेड़ के नीचे विश्राम कर रही है। उसने सोचा कोई स्वर ना किया जाए और मैं थोड़ी देर मधुलिका को देखूं, पर उतने में ही कोकिल बोल उठी और मधुलिका की आंख खुल गई। मधुलिका ने देखा राजकुमार है। वो बड़ा रुष्ट हुई और कहने लगी, यह क्या उद्दंडता है? क्या यह समय है एक पराई स्त्री के पास आके उसे इस तरह देखने का, उससे मिलने का?
राजकुमार कुछ कहता, उससे पहले मधुलिका बहुत भड़क गई और उसे वापस जाने का आदेश दिया। कहती है, मेरा अपमान ना करो आप, आपको किसी राजकुमारी या राज्य कन्या के पास होना चाहिए। आप क्यों मेरा मजाक उड़ाने के लिए यहाँ आए हैं? लौट जाइए यहाँ से। यह सुनकर अरुण वापस तो चला गया, पर उसके दिमाग में, उसके दिल में मधुलिका की छवि, उसका व्यक्तित्व उतर गया था। वह उसे भुला ना पा रहा था। इधर मधुलिका अब अपना खेत खो देने के बाद दूसरे के खेतों में काम करने लगी। वह एक अनाथ बालिका थी। उसके पिता सिंहमित्र, जो कि एक वीर रक्षक थे कौशल के, उनका देहांत हो चुका था। वीर गति को प्राप्त हो चुके थे वो, और उसकी माता ने बचपन में ही प्राण त्याग दिए थे। तो वह अकेली बालिका खेतों में श्रम करती और केवल उतना ही धन कमा पाती कि जिससे उसका पेट भर जाए, और एक वो टूटी फूटी पर्ण कुटीर में रहने लगी। ऐसे करते करते हफ्ते, महीने, साल बीत गए, करीब करीब तीन बरस हो गए। और एक दिन भयंकर रकम का तूफान आया, बारिश होने लगी और मधुलिका अपनी जीर्ण जीर्ण हुई कुटीर में सोच रही थी, कहीं ये कुटिया भी ना उड़ जाए। वह इसी चिंता में थी और पता नहीं अचानक उसे उसी राजकुमार की याद आई कि अचानक दरवाजे पे ठक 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 किसी ने गेट दरवाज़ा खटखटाया। खोल कर देखा दरवाज़ा तो एक हाथ में घोड़े के लगाम लिए वही अरुण था, वही राजकुमार अरुण। वह प्रार्थना कर रहा था, क्या मुझे इस बारिश से बचने के लिए शरण मिल सकती है कुटिया में? वह बहुत चक्की रह गई, पर बहुत आनंदित हुई। हालाँकि तीन बरस बीत गए थे, पर उसके दिमाग से अरुण की छवि न गई थी और वह खूब सारी बातें करने लगे। जब वर्षा शांत हुई, तूफान शांत हुआ, तो भी वह काफी समय एक दूसरे के साथ बिताने लगे। अरुण ने उसे कहा, तुमने भूमि का मूल्य ना लिया वो तो ठीक है, पर तुम राजा से इसके बदले दूसरी भूमि तो ले सकती हो।
उसने कहा, मुझे कुछ ना चाहिए। वह भूमि राज्य को दे दी, अब राज्य की हुई। अरुण ने उसे कहा, नहीं, मेरे पास एक युक्ति है। जो कौशल का दुर्ग है, उसके दक्षिणी द्वार पे, दक्षिणी दिशा में एक नाला बहता है, उसके पास की एक बंजर भूमि तुम ले लो, हम वहीं खेती करेंगे। वह कुछ समझ ना पाई कि अरुण उसे वह भूमि लेने के लिए क्यों कह रहा है। पर अरुण अपनी बातों को इतनी कुशलतापूर्वक रखता कि वह उसे मान गई और राजा के राजमहल गई। राजा ने देखते ही कहा, सिंहमित्र की पुत्री, आओ, कैसे याद किया? क्या तुम्हें अपनी भूमि का मूल्य चाहिए? उसने कहा, नहीं महाराज, मूल्य तो मुझे कभी ना चाहिए। मैंने आपको पहले ही कहा था कि वह भूमि राज्य को समर्पित है और मैं उससे बड़ी हर्षित भी हूँ। किंतु पालन पोषण के लिए मैं उतना ही एक भूमि का टुकड़ा आपसे चाहती हूँ। राजा ने कहा, मांग लो, जो भूमि चाहिए मांग लो, तुम्हें मिलेगी। उसने ठीक अरुण के बताए अनुसार दुर्ग के दक्षिणी नाल, दक्षिणी दिशा की ओर वो जो नाला बहता था उसके पास की भूमि मांग ली। राजा बड़ा आश्चर्यचकित हो कि यह भूमि तो बंजर भूमि है, उपजाऊ भी नहीं है और यह राज्य की सुरक्षा के नज़रिए से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, तुम्हें वह भूमि क्यों चाहिए? तुम कुछ और ले लो। पर वह अड़ी रही, कहती है, महाराज अगर आप वो भूमि दे सकते हो तो दे दो, नहीं तो कोई बात नहीं, मैं चली। कह के वो जाने लगी।